Hello friends, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाएंगे रोस्टेड ओट्स नमकीन। यह जो नमकीन आज हम बना रहे हैं इसे हम 8-10 दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। जब भी कभी कुछ हल्का फुल्का खाने का मन हो तो आप इसे खा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। तो अब चलिए टाइम न वेस्ट करते हुए चलते हैं गैस की तरफ और रोस्टेड ओट्स नमकीन बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है। इसमें सबसे पहले हम डालेंगे मूंगफली। ये मैंने आधा कप मूंगफली ली है। इसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे। इस तरह से लगातार चलाते हुए इसको हमें रोस्ट करना है। ये देखिए मूंगफली थोड़ी थोड़ी रोस्ट होने लग गई है। जब मूंगफली पूरी तरह से रोस्ट हो जाती है तो इसका छिलका उतरने लग जाता है। तब आप समझ लीजिएगा मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो गई है। अभी इसको थोड़ा सा टाइम और लगेगा। ये देखिए मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो गई है। इसको मीडियम फ्लेम पे रोस्ट होने में लगभग दो मिनट का टाइम लगा है। अब हम इसको निकाल लेंगे। मूंगफली को मैंने निकाल लिया है। अब इसी गरम कढ़ाई में हम डालेंगे मखाने। ये मैंने आधा कप मखाने लिए हैं। इन मखानों को भी हम मीडियम फ्लेम पे इसी तरह लगातार चलाते हुए रोस्ट करेंगे। ये देखिए अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। मखानों को रोस्ट होने में बहुत ही कम टाइम लगता है। इनको भी हम निकाल लेंगे। अब इसी गरम कढ़ाई में मैं डालूंगी काजू और बादाम। इनको मैंने बीच में से कट कर लिया है। काजू और बादाम को भी इसी तरह लगातार चलाते हुए हमें ड्राई रोस्ट ही करना है। ये देखिए काजू और बादाम भी अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। इनको भी हम एक बॉल में निकाल लेंगे। और अब इसी गरम कढ़ाई में मैं डालूंगी नारियल। ये मैंने सूखा नारियल लिया है और इसको लंबा लंबा कट कर लिया है। और साथ में डालूंगी थोड़ी सी किशमिश। इन दोनों को भी हम इसी तरह से रोस्ट करेंगे। नारियल को हमें ज्यादा देर के लिए रोस्ट नहीं करना है, बस इसको हल्का सा ही रोस्ट करना है। इसको रोस्ट करने से इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। ये भी रोस्ट हो गए हैं, इनको भी हम एक बॉल में निकाल लेंगे। अब इसी कढ़ाई में मैं डाल दूंगी oats. ये मैंने एक कप oats लिए हैं। इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पे इस तरह से लगातार चलाते हुए रोस्ट करेंगे। गैस की फ्लेम को हमें तेज नहीं करना है, नहीं तो ये जल जाएंगे और खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेंगे। ये देखिए ये oats अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। इसको रोस्ट होने में लगभग तीन चार मिनट का टाइम लगा है। जब oats पूरी तरह से रोस्ट हो जाते हैं तो इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें मिलाएंगे ये जो हमने मखाने रोस्ट करे थे, मूंगफली जो हमने रोस्ट करी थी, साथ में डालेंगे ड्राई फ्रूट रोस्ट किए हुए।
इन सभी को oats के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इसी में मैं मिलाऊंगी नमक हाफ टी स्पून, साथ में मिलाएंगे लाल मिर्ची हाफ टी स्पून, चाट मसाला हम डालेंगे हाफ टी स्पून और साथ में हम मिलाएंगे वन टीस्पून घी। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। घी को डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको ऐसे भी बना सकते हैं, लेकिन घी डालने से ये जो मसाले हमने मिक्स किए हैं वो अच्छे से कोट हो जाते हैं। अगर हम घी नहीं डालते हैं तो जो नमक मिर्ची है वो नीचे बैठ जाते हैं और oats थोड़े फीके फीके से लगते हैं। बस इसीलिए हम इसमें थोड़ा सा घी मिलाते हैं। ये सभी बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम कढ़ाई को गैस से नीचे उतार लेते हैं। ये कढ़ाई को मैंने गैस से उतार लिया है। अब इसमें लास्ट में मैं मिलाऊंगी पाउडर्ड शुगर। ये मैंने दो टीस्पून पाउडर्ड शुगर ली है, इसको हम इसमें मिक्स करेंगे। पाउडर्ड शुगर को मिलाना पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको बिना इसके भी खा सकते हैं। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये पाउडर्ड शुगर को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसी के साथ हमारी रोस्टेड ओट्स नमकीन बनकर तैयार हो गई है। होपफुली आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में अपने व्यू जरूर शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.